तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो कि इसमें क्या कहा जा रहा है। इसमें कहा जा रहा है कि एक AC voltage apply to resistance R and inductor L in series, मतलब एक एलिमेंट आर है और एक एलिमेंट एल है सीरीज में लगा हुआ। If R and inductive both equal to three, मतलब आर की वैल्यू और inductive रिएक्टेंस एक्सएल की वैल्यू दोनों थ्री है, तो phase difference between applied voltage and current, तो जो अप्लाइड वोल्टेज है और करंट है उसमें कितने फेज का डिफरेंस आएगा। मतलब एक अपने पास कॉयल है, inductor है और एक यहाँ पे रेजिस्टेंस है, और ये दोनों पे मैंने एक एसी सोर्स लगा दिया है, यहाँ से E M F E is equal to E naught sine omega T लगा दिया। तो यहाँ से कहता है जो एक्सएल है वो भी थ्री है, जो आर है वो भी थ्री है, ठीक है ना। तो ये कहता है phase difference between the current and voltage, यहाँ से जो करंट फ्लो हो रही है और जो वोल्टेज इसमें है उसमें फेज का डिफरेंस, तो हम सबको पता है डायरेक्ट फार्मूला है, फेज का डिफरेंस टेन फाई हुआ था XL minus X C over R, ठीक है। तो सी है नहीं तो ये वाला फैक्टर जीरो हो जाएगा, तो एक्सएल ओवर आर, तो ये आ जाएगा three by three that is equal to one यहाँ से। तो अगर फेज डिफरेंस देखोगे तो टेन फाइव अगर वन है तो ये टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है, और टेन फोर्टी फाइव मतलब यहाँ से जो है वो टेन पाई बाई फोर, इसका मतलब ये हुआ कि जो फेज डिफरेंस है वो पाई बाई फोर के इक्वल आ जाएगा, मतलब अपना बी ऑप्शन सही है।